रात का समय था, चारोर घूप अंधेरा चाया हुआ था केवल एक ही कमरा प्रकासित था वहाँ चार मुंबत्य जल रहे थी चारों मुंबत्य एकांत देख आपस में बाते करने लगी पहली मुंबत्य बोली, मैं सांती हूँ जब मैं इस दुनिया को देखती हूँ, तो बहुत दुखी होती हूँ चारोर आपा धाफी, लूट खसोट और हिंसा का बोल बाला है ऐसे मैं यहां रहना बहुत ही मुश्किल है अब मैं यहां और नहीं रह सकती इतना कह कर मुंबत्य बुजगे दुसरी मुंबत्य भी अपने मन की बात कहने लगी मैं विश्वास हूँ मुझे लगता है कि जूट, धोखा, फरेब, बेमानी मेरा वजुद खत्म करते जा रही यह जगा अब मेरे लायक नहीं रही मैं भी जा रही हूँ इतना कह कर दुसरी मुंबत्य भी बुदगे तिसरी मुंबत्य भी दुखी थी वह बोली मैं प्रेम हूँ मैं हर किसी के लिए हर पल जल सकती हूँ लेकिन अब किसी के पास मेरे लिए वक्त नहीं बचा स्वार्त और नफरत का भाव मेरा इस्थान लेता जा रहा है लोगों के मन में अपनों के प्रती भी प्रेम भावना नहीं बची अब ये सहना मेरे बस की बात नहीं मेरे लिए जाना ही ठीक होगा ऐसा कहकर तिसरी मुंबत्य भी बुजगे तिसरी मुंबत्य बुजी ही थी कि कमरे में एक बालक ने प्रवेश किया मुम्बत्तियों को बुजा देख उसे बहुत दुख हुआ उसकी आखों से आशु भहने लगे दुखी मन से वो बोला इस तरह बीच में ही मेरी जीवन में अंधेरा कर कैसे जा सकती हो तू तुमें तो अंत तक पूरा जलना था लेकिन तुमने मेरा साथ छोड़ दिया अब मैं क्या करूंगा बालक की बात सुन चौथी मुम्बत्ति बोली घबराओ नहीं बालक मैं आसा हूँ और मैं तुम्हारे साथ हूँ जब तक मैं जल रही हूँ तुम मेरे लव से दूसरी मुम्बत्तियों को जला सकते हूँ चौथी मुम्बत्ति की बात सुन कर बालक का धाटस बन गया उसने आसा के साथ सांती, विश्वास और प्रेम को पूना प्रकासित कर लिया जीवन में समय एक सा नहीं रहता कभी उजाला रहता है तो कभी अंधेरा जब जीवन में अंधकार आए मन असान तो हो जाए विश्वास डग मगाने लगे और दुनिया पराई लगने लगे तब आसा का दीपक जला लेना जब तक आसा का दीपक जलता रहेगा जीवन में कभी अंधेरा नहीं हो सकता आसा के बल पर जीवन में सब कुछ पायदा सकता है इसलिए आसा का साथ कभी न छोड़े